हेलो दोस्तों, Bloody Sunday यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है जय और आज मैं आपको डराने के लिए बेहद ही डरावनी और सच्ची कहानियां लेकर आया हूं, जिन्हें सुनने के बाद आपको बहुत मजा आएगा। तो कहानियों को पूरा जरूर सुनिएगा। और अब चलिए कहानियों की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम नागेंद्र सिंह है। मैं आज आपको मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना बताने जा रहा हूं। ये बात ज़्यादा पुरानी नहीं है, अभी कुछ ही दिन पहले की बात है। उन दिनों गर्मियों के दिन थे और मेरे पापा खेतों में पानी दे रहे थे। तो रात में मेरी माँ ने मुझसे कहा कि खेत जाकर पापा को खाने का टिफिन दे आओ। लिहाजन मैंने माँ से खाने का टिफिन लिया और घर से खेत के लिए निकल पड़ा। वैसे मेरा घर गांव के बाहर ही था, तो कुछ ही देर में मैं खेत खलियानों के बीच पहुंच गया। मगर पापा तक पहुंचने में अभी भी मुझे पाँच दस मिनट आराम से लगने वाले थे, तो मैं तेज कदमों से आगे बढ़ने लगा। मैं कुछ दूर आगे बढ़ा तो मुझे झील वाला पीपल का पेड़ दिखा, जिसे हम सब आमतौर पर झील वाले पीपल के नाम से जानते हैं। वो बहुत ही पुराना पीपल का पेड़ है और उस पर कई लोगों ने आत्महत्या भी कर चुके हैं। आगे बढ़ते हुए अब मुझे थोड़ा डर सताने लगा। ऊपर से उस वक्त हर तरफ घना अंधेरा पसरा हुआ था और दूर दूर तक कोई इंसान तो क्या परिंदा तलक भी दिखाई नहीं दे रहा था। खैर, मैं चुपचाप आगे बढ़ने लगा, लेकिन जैसे ही मैं उस पीपल के पेड़ के नीचे पहुंचा, ठीक तभी मुझे पीछे से किसी के गुर्राने की आवाज़ सुनाई दी। वो सुनकर मैं एकदम से सकपका गया और जैसे ही पीछे की तरफ पलटा, ठीक तभी किसी अनजान साये ने मुझे जोर से धक्का दे दिया और मैं मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ा। फिर किसी तरह मैं उठकर खड़ा हुआ तो मैंने मेरे चारों तरफ कई भयानक आकृतियों को घूमते हुए देखा और तभी एक भयानक चुड़ैल मेरे सामने प्रकट हो गई और उसने मुझसे भारी आवाज में कहा कि अगर जान प्यारी है तो तू जो खाना ले जा रहा है वो हमें दे दे और बिना पीछे पलटे चुपचाप यहां से भाग जा।
उस चुड़ैल का चेहरा बड़ा ही भयानक था। उसकी सफ़ेद आंखें और चार हाथों को देखकर मेरी जान हलक में अटक गई थी। मैंने कपकपाते हाथों से उसे वो खाने का टिफिन दे दिया और खाना लेते ही वो चुड़ैल हवा में ओझल हो गई और मैं भी सरपट वहां से भाग निकला और घर पहुंचकर ही मैंने चैन की सांस ली और फिर कभी दोबारा खाना साथ लेकर ऐसे वीरान इलाकों में जाना तो दूर, मैंने इसके बारे में सोचा तक नहीं। तो दोस्तों, ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम अभिजीत सिंह बघेल है। मैं आज आपको मेरे चाचा जी के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना बताने जा रहा हूँ। यह घटना तकरीबन आठ दस साल पहले मेरे चाचा जी के साथ घटी थी। दरअसल तब मेरे चाचा पेशे से एक ट्रक ड्राइवर हुआ करते थे और उन्हें काफ़ी दूर दूर तक के सफ़र करने होते थे। तो ठीक एक दिन मेरे चाचा ट्रक चलाते हुए किसी लंबे सफ़र पर जा रहे थे। चाचा के मुताबिक आज भी जब वो इस घटना को याद करते हैं तो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। चाचा की माने तो उस वक्त रात के तकरीबन ढाई बज रहे थे और मेरे चाचा एक सुनसान वीरान इलाके में ट्रक चलाते हुए आगे बढ़ रहे थे। इतनी रात गए रास्ता पूरा खाली था, तो चाचा भी शराब के नशे में ट्रक को रफ्तार पे रफ्तार दिए जा रहे थे। साथ ही उस रात चाचा के साथ उनका हेल्पर भी नहीं था। खैर, चाचा को अब दूर के सफ़र भी अकेले करने की आदत सी हो गई थी। उन्होंने अपनी जेब से बीड़ी निकाली और बीड़ी के कस भरने लगे, मगर तभी ट्रक पर एक बहुत ही तेज आवाज हुई, जैसे कि कोई बड़ी सी चीज ट्रक से आकर लगी हो। लेकिन चाचा ने वहां ट्रक रोकना ठीक नहीं समझा। मगर जैसे ही चाचा कुछ दूर आगे बढ़े तो उनके सामने फ्रंट व्यू मिरर में बहुत सारा खून बहने लगा। वो देखकर चाचा बहुत घबरा गए और उन्होंने ट्रक को रास्ते के किनारे खड़ा किया और ट्रक से नीचे उतरे। फिर उन्होंने देखा कि ट्रक के ऊपर एक आदमी की लाश पड़ी हुई थी जो कि मर चुका था और उसी लाश से खून बह रहा था। वो देखकर एक तरफ तो चाचा बहुत ही ज़्यादा डर चुके थे कि अब वो कहीं किसी पुलिस केस में ना फंस जाए।
और ऊपर से उन्हें ये बात भी समझ नहीं आ रही थी कि भला ये आदमी अचानक से उनके ट्रक की छत पर कहाँ से आकर गिरा। खैर चाचा ये तो समझ गए थे कि वो किसी बड़ी मुसीबत में है, तो चाचा जल्दी से ट्रक में चढ़े और वहां से निकलने के लिए ट्रक स्टार्ट करने लगे। खैर ट्रक तो स्टार्ट हो गया, मगर स्पीड देने पर भी आगे नहीं बढ़ रहा था, जैसे कि किसी अदृश्य चीज ने उसे पकड़ रखा हो और आगे न बढ़ने दे रहा हो। अब डर के मारे चाचा को पसीने आने लगे और तभी अचानक ट्रक की छत पर पड़ी लाश ट्रक के फ्रंट व्यू मिरर के सामने आ गई और जोर जोर से हंसने लगी। वो देखकर चाचा के रोंगटे खड़े हो गए और वो जोर जोर से रोने बिलखने लगे। लेकिन तभी वो लाश अपना सर ट्रक के शीशों पर पटक पटक कर उसे तोड़ने लगी। अब चाचा को उनकी मौत उनके ठीक सामने दिखाई दे रही थी, लेकिन एक आखिरी मर्तबा भगवान का नाम लेकर चाचा ने ट्रक की चाबी घुमाई तो ट्रक बड़े आराम से स्टार्ट हो गया और भगवान का नाम लेते ही वो लाश भी गायब हो गई। तब जाकर चाचा ने चैन की सांस ली, मगर जैसे ही चाचा ने ट्रक को आगे बढ़ाया कि तभी उनकी नज़र ट्रक के साइड मिरर पर पड़ी तो एक बार फिर चाचा के रोंगटे खड़े हो गए। दरअसल चाचा ने देखा कि अब वो लाश ट्रक के ठीक पीछे खड़ी थी और बहुत ही भयानक नज़रों से ट्रक को घूरे जा रही थी। खैर चाचा ने जल्दी से ट्रक को आगे बढ़ा दिया और बेहद ही तेज रफ्तार में ट्रक को भगाते हुए कुछ ही देर में चाचा काफी दूर निकल आए और फिर जब उन्होंने पीछे देखा तो अब वो लाश उनके पीछे नहीं थी। खैर फिर सुबह होते ही चाचा वापस घर लौट आए और फिर कई महीनों तक चाचा ने ट्रक नहीं चलाया, मगर जब पेट ने मजबूर कर दिया तो उन्हें वापस ट्रक चलाना ही पड़ा। लेकिन आज भी जब कभी भी चाचा उस घटना को याद करते हैं तो उनका दिल दहल जाता है और रूह कांप उठती है। तो दोस्तों ये थी मेरे चाचा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम शिवम चौहान है। मैं आज आपको अपने साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना के बारे में बताने जा रहा हूँ।
ये बात करीब चार साल पहले की है। दरअसल उस रात मैं कुछ ज़्यादा ही नशे में था तो अपनी कार भी ठीक से चला नहीं पा रहा था और ऊपर से इतनी रात गए रास्ते पर कोई दिखाई भी तो नहीं दे रहा था जिससे कि मैं मदद मांग पाता। लिहाजा मैं जैसे तैसे कार चलाते हुए अपने घर की तरफ बढ़ा जा रहा था, लेकिन तभी मैंने रास्ते के बीचों बीच किसी औरत को लेटा हुआ देखा जो कि मेरे कार का हॉर्न देने पर भी रास्ते से हट नहीं रही थी। लिहाजा मैं कार से नीचे उतरा और उस औरत पर चिल्लाने लगा कि पागल है क्या, मरने के लिए मेरी ही गाड़ी मिली है। मगर वो औरत मेरी किसी भी बात का जवाब देने की बजाय जोर जोर से गुर्राने लगी। अब तो मुझे बेहद ही गुस्सा आ गया और मैंने उस औरत के पास जाकर उसके पेट पर लात मार दी। मगर तब जो मैंने देखा वो देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। दरअसल उस औरत के पेट पर लात मारते ही मेरा पैर उस औरत के आर पार चला गया। इतना देखना ही था कि मुझे समझ आ गया कि मैं किसी आत्मा की चपेट में हूं और मेरी जान को खतरा है। तो मैं वापस जल्दी से कार की तरफ भागा, लेकिन तभी अचानक वो औरत मेरे सामने आ गई और तब पहली बार मैंने उस औरत के कटे फटे भयानक चेहरे को देखा। उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं थे और पूरा चेहरा बिल्कुल सपाट था। साथ ही उसकी आंखें दूध से भी कहीं ज्यादा सफेद और चमकदार थी। उस भयानक चुड़ैल को देखकर जहां मेरी जान हलक में अटक चुकी थी, तो वहीं उस चुड़ैल ने मेरी गर्दन पकड़ ली और मुझे उठाकर जमीन पर पटक दिया और मेरे ऊपर चढ़कर मेरा गला दबाने लगी। उस चुड़ैल ने मेरी गर्दन को बड़ी बेरहमी से इस कदर जकड़ रखा था कि कुछ ही देर में मेरा दम घुटने लगा और सांसें ऊपर नीचे होने लगी। और तभी एक झटके से उस चुड़ैल ने मेरी गर्दन मरोड़ दी, जिसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं है क्योंकि मैं बेहोश हो चुका था। फिर जब मुझे होश आया तो मैं किसी तरह उठकर खड़ा हुआ तो मैंने देखा कि मेरे शरीर पर बहुत ही गहरे घाव थे। दर्द से कराहता हुआ मैं किसी तरह अपने कार में बैठा और तेजी से अपने घर की तरफ भागा। बात रही मेरे नशे की, तो वो तो उस भयानक चुड़ैल को देखकर ही उतर गया था।
तसल्ली तो मुझे इस बात की है कि उस रात उस भयानक चुड़ैल के हमले से मेरी जान बच गई। दोस्तों, इस घटना के बाद से मैंने कभी भी नशा करके गाड़ी नहीं चलाई और ना ही फिर कभी दोबारा मेरा उस भयानक चुड़ैल से सामना हुआ। तो दोस्तों, ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम रितेश है। मैं आज आपको मेरे और मेरे दोस्त रविंद्र के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये बात अभी कुछ साल पहले की है, जब हमारे कॉलेज में सर्दियों की छुट्टियाँ हुई तो मैंने और रविंद्र ने जंगल में कैंपिंग का प्लान बनाया। प्लान के मुताबिक अगले हफ्ते ही हम कैंपिंग का सारा सामान, टेंट, चाकू, खाना, पानी वगैरह लेकर जंगल के लिए निकल पड़े। जंगल पहुंचते पहुंचते ही हमें शाम हो गई और फिर जब हम जंगल में पहुंचे तो जितना हमने सोचा था जंगल उससे भी कहीं ज़्यादा घना और सुंदर था। बस फिर क्या था, हमने बाइक को एक सुरक्षित जगह देखकर खड़ा किया और हम दोनों जंगल के भीतर जाने लगे। कुछ ही देर में हम जंगल के काफ़ी अंदर आ गए। तभी मेरे दोस्त रविंद्र ने कहा कि भाई कुछ ही देर में अंधेरा हो जाएगा तो कोई अच्छी सी जगह देखकर टेंट लगा देते हैं, बाकी जंगल तो घूमने के लिए हमारे पास कल पूरा दिन है। मैंने भी रविंद्र की बात पर हामी भरी और हम दोनों जंगल में टेंट लगाने के लिए किसी उपयुक्त स्थान की तलाश करने लगे। खैर, रब की मेहर कह लो, हमें जल्दी ही वहां एक बेहतरीन जगह मिल गई जहां हमें आराम से सूखी लकड़ियां और नहाने के लिए एक छोटी सी नदी भी मिल गई। हमने वहीं नदी से थोड़ी दूरी पर अपना टेंट लगा दिया और आग जलाने के लिए लकड़ियां इकट्ठा करने लगे। अब तक रात हो चुकी थी। मैं और रविंद्र टेंट के बाहर आग जलाकर हाथ सेकने लगे। उस समय बेहद ठंड पड़ रही थी। शाम होते ही हर तरफ कोहरा छा गया। खैर, हमें प्रकृति के इस नज़ारे को देखकर बड़ा मजा आ रहा था। आग पर हाथ सेकते हुए मैं और रविंद्र कॉलेज की बातें करने लगे और इस हंसी मजाक के बीच कब रात के आठ बज गए हमें पता ही नहीं चला।
दिन भर की थकान और चारों तरफ फैले गहरे अंधेरे में अब हमें नींद सताने लगी और हमने बैग से खाना निकाला और फिर खाना खाकर हम दोनों टेंट के भीतर सोने के लिए चले गए। सोते हुए मैंने एक बहुत ही भयानक सपना देखा। मैंने देखा कि एक बहुत ही भयानक औरत मेरा गला दबा रही है। वो देखकर मेरी झटके से आंख खुली तो हांफते हुए मैंने अपने आजू बाजू देखा तो रविंद्र वहां नहीं था। इतनी रात गए रविंद्र कहाँ चला गया, ये सोचकर मैं और ज़्यादा परेशान हो गया और जल्दी से टेंट के बाहर निकला तो बाहर भी रविंद्र कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे लगा कि शायद नदी के पास होगा तो मैं उसी तरफ जाने लगा, मगर मैं कुछ कदम आगे बढ़ा ही था कि ठीक तभी मुझे जंगल के एक ओर से रविंद्र की चीखें सुनाई दी, जिसे सुनकर मेरा दिल खौफ से दहल गया और मैं तेजी से उसी तरफ जाने लगा। और फिर जब मैं कुछ दूर आगे गया तो मैंने जो देखा वो वाकई खौफनाक था और मुझे मेरी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। दरअसल मैंने देखा कि रविंद्र को एक अजीबोगरीब क्रिएचर ने कसकर पकड़ रखा है। वो क्रिएचर हूबहू किसी मानव भेड़िए के जैसा दिखाई पड़ रहा था। उसका सर भेड़िए का था और बाकी शरीर इंसानी था और उसके हाथों पर भेड़िए के जैसे बड़े नुकीले पंजे थे और शरीर पर बड़े बड़े बाल थे। वो मानव भेड़िया अपने दो पैरों पर खड़ा था और रविंद्र उसकी चपेट में आ चुका था और जोर जोर से चीख रहा था। मैं रविंद्र की मदद करना चाहता था, लेकिन मैं चाह कर भी उसे उस विकराल मानव भेड़िया से बचा नहीं सकता था। डर के मारे मेरा शरीर मानो बर्फ के जैसा जाम हो चुका था और ठीक तभी मेरे देखते ही देखते उस वेयरवॉल्फ ने मेरे दोस्त रविंद्र का सर उसके धड़ से अलग कर दिया और उसका मांस नोच नोच कर चबाने लगा। वो भयानक मंजर देखकर मेरी जान हलक को आ गई और मेरी सांसें ऊपर नीचे होने लगी। उस खौफनाक नरभक्षी मानव भेड़िए ने मेरे दोस्त रविंद्र को मौत के घाट उतार दिया था और तभी वो उसकी लाश को घसीटता हुआ जंगल झाड़ियों की तरफ जाने लगा।
मेरे पास यही मौका था वहां से भागने का, तो मैं जल्दी से वापस टेंट की तरफ भागा और टेंट से अपनी बाइक की चाबी लेकर फौरन उस जंगल से बाहर भागा और तब तक नहीं रुका जब तक कि मैं अपनी बाइक के पास नहीं पहुंच गया। और फिर हाँफते हुए मैंने बाइक स्टार्ट की और तुरंत वहां से अपने घर की तरफ भागा। घर पहुंचकर मैंने ये बात अपने परिवार को बताई तो मेरी बातें सुनकर मेरे घर वाले भी सकते में आ गए। दोस्तों, इस घटना के बाद मैंने जंगल जाने का तो दूर की बात है, जंगल जाने के बारे में सोचा तक नहीं। इस घटना में किस्मत से मेरी जान तो बच गई, पर मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त को खो दिया। तो दोस्तों, ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरे दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानियाँ। मुझे उम्मीद है आपको ये कहानियाँ पसंद आई होंगी। ऐसी सच्ची Darawani kahaniyan लगभग हर रोज़ सुनने के लिए Bloody Sunday इस यूट्यूब चैनल को अभी Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि मैंने आप सभी के लिए अपना एक दूसरा चैनल भी शुरू किया है, जहाँ पर भी मैं आपके लिए बहुत सारी बेहद ही Darawani kahaniyan लेकर आता हूँ। तो उस चैनल पर फर्स्ट एपिसोड आ चुका है और दूसरे एपिसोड के लिए भी मैं बहुत जल्द दूसरा एपिसोड भी लेकर आने वाला हूँ। मुझे उम्मीद है कि कल या परसों तक वो एपिसोड मतलब कि एपिसोड नंबर टू भी आ जाएगा। तो उस चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप बस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस लिंक पर क्लिक करिए और जाकर उस चैनल को भी Subscribe कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी आपको बेहद ही डरावनी और सच्ची कहानियाँ देखने को मिलेंगी। साथ ही उस चैनल पर आपको आपके फेवरेट हॉरर टॉपिक पर, यानी कि हर एक टॉपिक पर एपिसोड देखने को मिलेंगे। तो आप बस उस चैनल को Subscribe कर लीजिए जाकर। Thanks for watching.